असलाम आलेकुम नाजरीन आपका इस्तिखबाल करती हूँ अपने चैनल मुख्तलिप दायके में नाजरीन आज हम बना रहे हैं चिकन चिली चीज बाइट आएए देखते हैं ये चिकन चिली चीज बाइट बनाने के लिए हमें किन चीजों के दुर्णत लगेगी यह बजिया वाली मिर्चे होती हैं, मोटी वाली हरे मिर्च जो होती है इसको हमने बीच से स्लिट करके और इसको पानी में दो टेबल स्पून सिर्का डालके वाइट वेनिकल डालके इसको आधे गंटे से बिगा के रखा हुआ है तो इस बाता धिहान रखना है कि इसमें जो बीज हैं उनको हमने पूरे अच्छे से निकाल देना है और इस तरह से सिलिट करना है कि यहां से और इधर से जुड़ा रहे है ठीक है तो यह हो गई है हमारी मिर्चे यह हमने धाइचोग्राम मिर्च ली है दो तरह की हमने चीज दोनों हमने इकवल कॉंट्टी में ली है दोनों 4 चा टेबल स्पून हमने यह ग्रेट करके रखी हुई है जब तक हमारा यह पके अपके गा तब तक हम इस इसको फिलहाल के लिए फ्रिज में रख देंगे 1 टेबल स्पून हमने ली है टबैसको सॉस यह यह देख़़े लिए गोष्टकाचारी मसाला लिया है और 125 ग्राम हमने चिकन लिया है और चिकन के क्यूब्स होते हैं उंको हमने थोड़ी लंबी स्ट्रिप में काट लिया है एक पैन में हमने एक चाय का चम्मच जब तरहने डाल के रखा हुआ है अब हम इसको पताना शूव करते हैं और द मुल गर्म हो चुका है, अब इसमें हम डाल देते हैं चिकन, और इसको पोड़ा सा वाइट होने तक चलाएंगे, देखें कलर चेंग कोने लगा है इसका, अब इसमें शामिल कर देंगे, अधरक लचन का पेज़, अधरक लचन का पेज़, अधरक लचन डालते हैं इसमें पानी चूटने लगेगा, देखेंगे, अगर जरूरत लगी तो थोड़ा सा डालेंगे, दव इसमें हम ये पका लेंगे, अब ये जूशान का हमेरा गोष्ट का चारी मसाला है, ये हम डाल दे रहे हैं, ये काफी स्पाईसी का रहा है और इसमें नमक, मिर्चा भी चीज इसमें शामिल है, और काफी यह निए बहुत लजीश से होते हैं तो आप इसको जरूरू ट्राइ कीजेगा हम मिल्च में भर राएं हैं आप वैरिएशन कर सकते हैं आप समोसे में बढ़ सकते हैं, आप पॉकेट में बन सकते हैं जैसा चाहे आप इसको बना सकते हैं, बहुत भेटरी इन सी अचारी गोश्ट की खुश्वा रही है मशाला, अब इसमें डास देते हैं हम तबैको सॉस, ये भी काफी स्पाइसी और खटी सी होती है, तो मजीर इ तो इसको हम कर देता है दो इतने ही पानी में 5 मे सिरscheने से पानी पर एके तरीके से बना रहे हैं अब हम अपनी मिर्च क्लीन करके रखते हैं आपको बता थें किस तरह बनी है छिगन हमारा ऽा है मिर्च को हम बताते हैं कि अभी आदे घंटे से काफियili हूपफी। अब हम अपनी म्र्च जो है उनको हम clean कर लेंगे तो पानी आप इसका अच्छे से निकाल दें इस तरह से और टीशू पेपर ले ले लेकर इसको अच्छे से dry कर लें देखिया किस तरह से हम इसको dry कर रहें और एक plate में हम इसको रख लेंगे यह आप इस तरह से बना के आप इने इस चोर भी कर सकते हैं यह बहुत अच्छे बहुत मज़िक है यह spicy से cheesy bites होते हैं चिकन के साथ बहुत अच्छे लगते हैं आप try ज़रूर कीजिएगा ऐसे ही अब हमने फारी मिर्चों को इसको पोच के रख लेना है एकदम सुखा कर लेन है यह दिहान रखें अंदर भी पानी नहीं रहे एक मिर्च और ड्राय कर लेते हैं टिशू की कंजूसी ना करें जल्दी किला हो जाता है पूरा टपका लेंगे अच्छे से बीजों का दिहान लखना है कि बीज जो है वह आपने बिल्कुल पूरे तरीके से निकाल देने है अब अच्छे से हो गई ड्राय ऐसे ही अब हम सारी मिर्च को ड्राय कर लेंगे चिकन हमारा तकरीबन रेडी होने आया है चिकन को देख लेते हैं चिकन हमारा तकरीबन माशालला पके फिल्कुल रेडी हो गया है और ड्राय भी हो गया है फ्लेम को अग हम कर देंगे बन और और यह एक भूल में रख लिया है दो अंडे हमने पेट लिये है इस तरहां से और थोड़ा सा यह फ्रेश ब्रेट कुम हमने थोड़ा सा ड्राइ करके रखा हुआ है क्योंकि जो स्लाइसे के हम आइटम मनाते हैं या जो मोटे फस्ट और लास्ट बच जाते हैं तो उनको जाय एक लिट में ले दी है मैदा यह दी हमारी चीज, वर चिकन डिकन रेती हो चुका है अब हमने क्या करना है अब हमने करनी है फिलिंग तो इत ही मिलच में आपने जो चीकन के पीशें इसको दोगो तीन तीन पीसे इसमें भर देने हैं बस मुश्किल से तीन पीस ही काफी रहेंगे, आपने तीन पीस ये भर दीए, अब थोड़ी सी इसमें आप भर दें चीज, चाहें तो आप हाथ से भर लें, हाथ से भर लेते हैं, अच्छे से भर जाएगी, इसको खूब अच्छे से दबाके आप इसको प्रेस कर दें, दोनो तरफ से ये अच्छे से भर जाए, चीकन बीच में चला जाएगा, चीज आपकी दोनों साइड में आ जाएगी, देखें इस तरह से ये रेडी हो गया, इसको प्रेस कर दें, इस तरह से आप देख सकते हैं, दोनों को हमने मिर्च को कैसे मिला के इसको जोड दिया है, इस त पीस चला गया चिकन का, और ये चला गया तीस ता पीस, तीन पीस हो गया, काफी है, और अब चली जाएगी ये चीज इसमें, थोड़ा सा इस तरह से इसको दबा दें, बहुत लजीज होते हैं, मिर्च के पकोड़े तो आपने खाए होंगे, लेकिन चिकन और चीज के साथ पकोड़े क्या लज़त देते हैं, या आप ट्राइज जरूर कीजएगा, तब रमजान के लिए तो आइटम है, अल्ला ताला कितनी नेमतों से नमासता है, हम सोचते भी नहीं है, नॉमल दिनों में ना इतना फ्रूर्स कहाए जाता है, ना इतने आइटम खाए जाते हैं, कुछ सोचें, कितनी सारी तरह की हम चीज़े रमजानों में आइडिय लगाते हैं, बनाते हैं, तो यह अल्ला का फजलो करम है, कि हर किसी के दस्तरखान पे हजारों तरह के आइटम मिलेंगे आपको, कुछ लोग कम, कुछ जादा लेकिन बनाते जरूर हैं सब, तो यह एक म मिर्चों की चिकन और चीज की फिलिंग हमने कर ली है, आप देख सकते हैं कितनी फर्स क्लास ही है, इसमें हो गई है, और अब हम इसको कोटिंग शुरू करते हैं, थोड़ा से चिकन हमारा बच गया है, क्योंकि एक्सेज नहीं भरना था, तो एक सो पचीस ग्राम में से थो मिर्च की मिर्चे बनाएं, अगर इसे बड़ी होंगी, तो आपकी पूरी कॉंटिटी लग जाएगी, अगर मिर्च का साइज यही होगा, तो थोड़ा बहुत बच जाएगा, तो मसला नहीं है, कुछ भी दूसरी वराइटी में हम इसको यूज ले सकते हैं, अब सबसे पह So memorize the next day, का सब तरफ से आप इसको घुमा basically अच्छे से डिस्ट कर लें, होने के वाज डिप करना है अंडे में, कोई 15 बर्थन ऊब वह ले लएं and अगर dein नहीं हो तो, इस तहां से आप इस तरह के बर्थन में भी आप ले सकते हैं, बस यो डिस्ट होगा, अच्छे से अब को कोट करेंगे अभी हा गया हमारा कोट अब इसके बाद हम करेंगे इसको करम में जो ब्रेट करम रखा हुआ है इसमें अच्छे से कोट करेंगे तो अच्छे से इसको घुमा लें एक बार और इसके बाद वापस एक बार आपने इसको अंडे में कोट करना है अले में कोट करने के बाद इसको इस तरह से टपका लें और फिर वापस से क्रम लगाएं तापके इसके उपर एक अच्छी क्रिस्पी सी कोटिंग जो है वो चड़ जाएगी और इसको साइड में रख लेंगे अभी हम दूसरी ठैट में रख लेते हैं अभी फ sens का लगाँची करके लिए तो इसको फ्रीजर में रख दें थोड़ी देर के लिए आदे एक घंटे के लिए कम झेक हुआ आएंगी तो आप इसको किसी air tight container में रखे एक हफ्टे के लिए आराम से इसको रख सकते हैं जादा दिनों के लिए कोई भी चीज की हम advice नहीं देते हैं कि बासी करके खाने से क्या फाइदा कोई फाइदा नहीं है फ्रेश फ्रेश बनाएं फ्रेश फ्रेश खाने हैं यह कर लेना है क्रम से अच्छे से यह हो गया अगें अंडे में टिप करेंगे अंडे में अगर आपने नहीं करना है तो आप मैदा का घोल बना लें मैदा के घोल में भी आप अराम से इसको कर सकते हैं क्रम को थोड़ा के कर लेंगे तोड़े की निकाले हैं क्रम क्यूंकि वेस तकरीबन गर्ब हो चुका है वहारा ने इसको बनाकर सीधह रीफ्राई करने की अब हमने एकक करके मिल्च को इसम होड़ देना है ब् केट अच्छे यह जर्म कर लिया है बहुत अच्छे से इसको किलर लाना है गॉर्डण सा और एक दम प्लोग किया हुआ है तो अच्छे से अंदर तक कुक हो जाए इसी तरीके से जो बाती की मिर्चे है आप चाहें तो इसको ऐसे करके रख सकते हैं और चाहें जितनी आपको ज़रूर लगे जितने लोग सी आप से उठने आप इसको बना लें फिल्हाल तो हम इसे उठाके रख देंगे क्योंकि अभी हमने फिल्हाल इसे नहीं बनानी है देखें कितना प्यारा सेक्ट में कलर आ गया है अब इसको हम टर्न कर देंगे जालते ही फॉरन टर्न नहीं करना है फ्लेम आप कर देंगे फोड़ इसी मीडियम और जो हो गया है उनको आइस्टा से टर्न कर देंगे तो इसकी कोटिंग जो हो उपर से वो उतरनी नहीं चाहिए तो इस बार का आपने बहुत जहान लखना है रहे हैं जर्म सबकेक अच्छे से कल आने लगे हैं बस स्कोड़ी देर में ही्याजी अच्छे से कूप हो जाएंगे इसमें तकरीबन अच्छे से कलार आच चुका है यह जल्दी हो गई है तो इसे अभी हम सोड़ी बेर में निकाल लेंगे बस यह जिए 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 आप डालते जाएंगे वैसे ही वैसे मिल्च जो है आपकी यह प्राइ होती जाएंगी बहुत जिए जिए से आप डालेंगे वैसे ही आगे पीछे टाई होके रेडी हो जाएंगे देखें आप तोड़ा से इस पे से हटा हुआ है तो मिल्च का कलर देखें आप कैसा वाइट सा हो गया है बस यह मिल्च अंदर से तकरीबन कुख हो चुकी है तो इसको बस फोड़ा सा और हमने करना है गोल्डन सा कलर यह कलर हमारा हो गया है रेडी इतने परीज को निकाल लेना है इसे ही करके आपने निकाल देना है इसे बाकरीबन होने आई है इसे पाद से ऑईल जर्म हो जाए उसके बाद मिधियम करके भी आप इसमें डालेए फ्लो तू मिधियम तीट पर इसको फ्राइ करना है और इस्तिप्स मैं पहले रमजाम में देशिकी हूं अभी वापस दूँरी कि ओॉईल तकरीबन सब के घर तो तीन बार से जादा यूज ना करें और धिहान लखें के ज़रूरत है तो उतना ही पेल लें पिर भी अगर ऐसा लगता है कुछ नॉन्वेज आपने प्राई किया उसके बाद आप वेज उसमें प्राई नहीं कर सकते मजी दूसरा पेल लेके बरबादी लगानी की जरूरत लास्ट में क्या करना है जब आप तराभी पढ़के जब फ्री हो जाएं फारी हो जाएं सब चीज से तो अध्रका एक छोटा सा तुकड़ा चील के या बिना चीले उसको थोड़ा सा कुचल लें कुचल के ऑईल में आप अप अच्छे से खॉला लें जब लेगा तो उसका प्राइब कर सकते हैं बतब के इस बात से जादा यूज ना करें क्यूंकि वह हमसुल हो जाता है तो यह वाली में प्रस क्लास से बने हैं इसमें बहुत खाएं परका इस तरीके से बनाए और इस तरीके से ठाएं तेकि कोई-परी की इस बीस में सिंपल कर आ रही है यह भी ह हमारे तक्रीबन सब रडी हो गए है यह दिया हम ऐसे ही बहार निकाल लेते हैं बढ़िया से हमारे रडी हो गए प्लेन अब कर दें इस बात से बात से निकाल लेते हैं अब हम आपको इसकी प्लेटिंग करने के बाद उसको फ्रीजर में आजे से एक घंटे के लिए रखें और उसके बाद ही आपने उसको एटाइन कंटेनर में करना है ताके वह अच्छे से कोटिंग पूरी सेट हो जाए अब हम आप इसको आपको इसकी प्लेटिंग करके दिखाते हैं एक मिल्च को आपको कार्थी बित आप बता देते हैं के कैसी यह अंदर से निकलेगी आप देखें कितनी क्रिस्पी और कितनी फर्स क्लास सी यह हुई है और देखें चिकन और मैल्टेट चीज कितनी फर्स क्लास सी यह दिख रही है लीजे नाजरीन ये अचारी चिली चीज बाइट्स रेडी है अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप इसको जो लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें नेक्ट रेसिपी के साथ सीमा शेकाप की खिदमत में फिर हाजिर होगी अल्ला हाफेज